Hello friends, I am Harish Demla from Accurate Fortune Astrology. दोस्तों, आज हम बात करेंगे चंद्रदेव की नवम भाव की प्लेसमेंट के बारे में। आइए जान लेते हैं, सिंह लगन में अगर चंद्रदेव नवम भाव में आ जाएँ तो हमें क्या फल देंगे। देखिए दोस्तों, नवम भाव एक बहुत ही ऑस्पिशियस भाव है। यहाँ से हम हायर एजुकेशन देखते हैं और रिलीजियस एक्टिविटीज देखते हैं। धर्म का भाव है और हमारा जो सोशल सर्कल होता है, जिनसे हम जुड़े हुए होते हैं अपने संस्कारों से, धर्म से, वो इसी भाव से हम देखते हैं। रिलीजियस या स्पिरिचुअल जर्नी देखते हैं, हायर नॉलेज देखते हैं, फिलोसफिकल नॉलेज देखते हैं। हमारे पिता का घर है, हमारे गुरुओं का घर है और इंटरनेशनल ट्रैवल्स का भी घर यही है। अब यहाँ बारहवें घर का चंद्र आ गया। बारहवां घर व्यय भाव है। चंद्र एक ट्रैवल का कारक ही है, significator of long travels, overseas travels जो होते हैं, समुद्री या समुद्र मतलब समुद्री यात्राएँ तो पुराने टाइम टाइम में होती थी। अब जो हमारी ओवरसीज जर्नीज हैं, जो लंबी यात्राएँ हैं समुद्र पार, वो हम चंद्र से ही देखते हैं और इन्हीं चीज चीजों का कारक ही है। चंद्र हमारा मन है और ये एक इमेजिनेशन का हाउस से आया है। जो ट्वेल्थ हाउस है इमेजिनेशन का है, <clears throat> कुछ प्राइवेट भी है, प्राइवेसी का हाउस है, सीक्रेट एक्टिविटीज का हाउस है, लर्निंग्स का हाउस है, बीमारियों का भी घर यही है, सॉलिट्यूड का है, अकेलेपन का है और कुछ हमारे फिजिकल प्लेजर्स का भी है। तो बहुत चीजें मिलती हैं चंद्र, और चंद्र यहाँ से आके नवम भाव में आ गया। तो ये सारी चीजें जो बारहवें घर से मिलती है वो हमारे भाग्य में आ गई। जितनी भी चीजें बारहवें घर से हमने बताई है वो हमारे भाग्य में रहेंगी। यानी कि भाग्य में अगर हम अच्छी चीजें देखें तो हमारे भाग्य में इंटरनेशनल जर्नीज रह सकती हैं, रिलीजियस ट्रैवल्स रह सकते हैं, रिलीजियस एक्टिविटीज रह सकती है, इमेजिनेशन रह सकती है, माँ से हमारा लगाव रह सकता है, पिता से लगाव रह सकता है, गुरुओं की इज्जत हम करने वाले होंगे, हायर एजुकेशन फॉरेन लैंड में जाके ले सकते हैं, फॉरेन की सेटलमेंट में ये चंद्र हमें ले जा सकता है और हमें स्पिरिचुअल नॉलेज में ये बहुत ज्ञान दे सकता है। हम विदेश में जाके अपना धर्म फैला सकते हैं, अपने धर्म की स्थापना कर सकते हैं, अपने धर्म का प्रचार कर सकते हैं और हमें बाहर के धर्मों की भी नॉलेज ये चंद्र दे सकता है, क्योंकि बारहवां घर जो है विदेशी विदेश का ही घर है। और यहाँ पर हमारा मन जो है वो उसका ज़्यादातर झुकाव नवम भाव से रहेगा। नवम भाव में जो जो चीज़ें मिलती हैं वो वहाँ उसका झुकाव रहेगा, उन चीज़ों के प्रति वो आकर्षित रहेगा। तो इस तरह के फल ये वाला चंद्र हमें यहाँ बैठा हुआ देगा और कुछ हमारा ये व्यय भी कराएगा, कुछ इस घर का नुकसान भी होगा। नुकसान तब होगा जब मंगल की स्थिति खराब है, मंगल किसी गलत घर में बैठा हुआ है, या फिर चंद्र जिस नक्षत्र में बैठा हुआ है उस नक्षत्र का लॉर्ड कहीं इल प्लेस्ड है, वेल प्लेस्ड नहीं है, तो हमारा कुछ ना कुछ व्यय हो सकता है। अब व्यय किन चीजों में होगा? एजुकेशन में हो सकता है, हायर एजुकेशन में हो सकता है, ट्रैवल्स में हो सकता है, धार्मिक एक्टिविटीज में हो सकता है, धर्म में हो सकता है, चैरिटी में हो सकता है, कहीं हम दान दून देने में अपना पैसा खर्च कर सकते हैं, या फिर कहीं रिलीजियस सर्कल्स में, रिलीजियस एक्टिविटीज में हमारा हो सकता है, पिता पे हो सकता है हमारा खर्चा। तो हमारा खर्चा भी ये चंद्र काफी करवाएगा क्योंकि वह भाव से आ रहा है, ज्यादातर वह हमारा इन चीजों से रिलेटेड रहेगा। और ये वाला चंद्र जो है वो तीसरे घर को देखता है, तो हमारी शॉर्ट जर्नीज ज्यादा रहेंगी, पराक्रम ज्यादा रहेगा, मेहनत ज्यादा रहेगी, भाग दौड़ रहेगी, और कहीं सेल्स मार्केटिंग में हम अच्छे होंगे, अपने कम्युनिकेशन स्किल्स हमारी बहुत अच्छी होंगी, ओरल या रिटन कम्युनिकेशन अच्छा होगा। हम किसी क्रिएटिव काम में भी यहाँ कर सकते हैं। अगर हम कुछ स्क्रिप्चर्स लिखना चाह रहे हैं या हम कुछ राइटिंग वर्क में जाना चाह रहे हैं तो ये प्लेसमेंट बहुत अच्छी है। यह आदमी क्विक माइंडेड होता है, एक नंबर राशि फायर साइन है और यूँ कहना चाहिए कि यहाँ पर अगर चंद्र आ जाता है तो हम इमेजिनेटिव भी होते हैं, क्रिएटिव भी होते हैं और क्विक माइंडेड होते हैं। रिटन वर्क, राइटिंग वर्क में भी यहाँ पर हम काम कर सकते हैं क्योंकि तीसरे घर को हम देख रहे हैं। थोड़ा सा हमारे प्लान्स कभी कभी एरी प्लान्स हो जाते हैं क्योंकि सात नंबर राशि है तीसरे भाव में। जब यहाँ चंद्र तीसरे भाव को देखता है तो डेफिनेटली वो भाव भी एक्टिवेट हो जाता है। आदमी में थोड़ी बहुत क्रिएटिव आर्ट भी यहाँ पर देखने को मिल सकती है क्योंकि ओवर इमेजिनेशन की वजह से। लेकिन ये प्लेसमेंट इतनी बुरी नहीं है क्योंकि मंगल की राशि में चंद्र है, मंगल भाग्य का मालिक है, भाग्य में चंद्र आ गया। चंद्र चाहे बारहवें घर का मालिक है लेकिन चंद्र सूर्य का मित्र प्लेनेट है, तो इतने बुरे रिजल्ट्स यहाँ नहीं देगा, बल्कि अगर हम बारहवें घर से जुड़ जाएँ तो ये रिजल्ट्स बहुत अच्छे हो जाएँगे। चंद्र जिस नक्षत्र में बैठा हुआ है उस नक्षत्र का लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में आ जाए तो हमें फॉरेन की एजुकेशन दे देगा, फॉरेन की सेटलमेंट दे देगा और ट्रैवल्स वगैरह भी हमारे काफ़ी रहेंगे और यहाँ नॉलेज वगैरह हमें बहुत रहेगी। हम एक विजडम से अपनी ज़िंदगी को चलाने वाले होंगे। और वेल्थ के मामले में भी ये चंद्र अच्छा है, क्योंकि चंद्र वेल्थ का कारक ही है। क्योंकि ओरिजिनली फोर्थ हाउस का लॉर्ड है तो फोर्थ हाउस का इम्पैक्ट भी यहाँ रहता है। फोर्थ हाउस काल पुरुष कुंडली में फोर्थ हाउस का लॉर्ड Ninth House में अगर हम देखेंगे तो अच्छे ही रिजल्ट्स मिलेंगे। वेल्थ और पैसे के मामले में ये अच्छा है। अगर हम ट्वेल्थ हाउस से कनेक्ट कर लेंगे, बारहवें घर से जुड़ जाएँगे किसी भी प्रोफेशन के थ्रू, सेटलमेंट के थ्रू, एजुकेशन के थ्रू, तो ये चंद्र और हमें अच्छे रिजल्ट्स देगा। यानी कि अगर हम बाहर एजुकेशन ले लें, बाहर सेटल हो जाएँ, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में आ जाएँ, मल्टीनेशनल कंपनी से जुड़ जाएँ, या हम फॉरेन के किसी भी सिग्निफिकेंस से जुड़ जाएँ, तो ये चंद्र हमें बहुत ही ब्लेस करता है और हमें लाइफ में काफी आगे ले जाएगा। चंद्र की अगर दशा या महादशा चलेगी तो हमें मिक्स रिजल्ट्स मिलेंगे, लेकिन चंद्र का कनेक्शन नक्षत्र के थ्रू विदेश से हो जाए तो हमें फॉरेन की सेटलमेंट ये चंद्र दे देता है। तो इनहेरिटेंस के लिए भी ये चंद्र अच्छा ही माना जाता है। तो इनहेरिटेंस में हालाँकि थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स रहती हैं, लेकिन अल्टीमेटली हमें वेल्थ वगैरह मिल जाती है। तो अब देख लेते हैं यहाँ पर नक्षत्र कौन से मिलते हैं। देखिए दोस्तों, नक्षत्र यहाँ मिलता है अश्विनी, भरणी एंड कृतिका। अगर अश्विनी नक्षत्र में चंद्र बैठा हुआ है तो केतु की प्लेसमेंट अच्छी होनी चाहिए चार्ट में, तभी बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। अगर केतु कहीं दुष्टाना घर में पहुँच जाए तो फिर ये चंद्र थोड़ा पीड़ित हो जाएगा। और ऐसे ही भरणी नक्षत्र में अगर बैठा हुआ तो शुक्र की प्लेसमेंट अच्छी होनी चाहिए। भरणी नक्षत्र में भी चंद्र अच्छे ही रिजल्ट्स देता है, अश्विनी नक्षत्र से भी अच्छे देता है। और कृतिका नक्षत्र तो सूर्यदेव का अपना ही है, उसका लेकिन एक ही चरण है, पहला चरण। अगर कृतिका नक्षत्र में चंद्रदेव है तो सिर्फ सूर्य की प्लेसमेंट आपको देखनी चाहिए और उसको देख के आपको अब देखना, प्रिडिक्ट करना चाहिए कि ये अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। दूसरा, यहाँ मंगल डिस्पोजिटर है, मंगल की प्लेसमेंट भी आपको देखनी होगी। दोनों में से एक प्लेसमेंट अच्छी है, दूसरी खराब है, तो फिर यहाँ अच्छे बुरे दोनों रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर दोनों ही प्लेसमेंट्स अच्छी हैं, मंगल की भी और नक्षत्र के लॉर्ड की भी, तो फिर आप जान लीजिए कि इसके अच्छे ही रिजल्ट्स ज्यादा मिलेंगे। लेकिन हाँ, कुछ खर्चों वर्चों का योग हमारी लाइफ में बनेगा ही बनेगा। और यहाँ पर इंसान जो है नॉर्मली एक बहुत ही काइंड रहता है, दयालु रहता है और सबकी इज्जत करने वाला होता है, सबसे प्रेम करने वाला होता है, थोड़ा सा गॉड फीयरिंग होता है, थोड़ा सा भगवान से डरने वाला होता है। और उसे ये दिमाग में हमेशा रहता है कि जो मेरे कर्मास हैं उसके रिजल्ट्स मुझे मिलेंगे ही मिलेंगे। तो कभी-कभी आदमी कई तरह की धारणाएँ भी बना लेता है कि यार अगर मैं ये कर्म करूँगा, ये खाऊँगा, गलत चीज़ें खाऊँगा तो उसके रिजल्ट्स मुझे ख़राब मिलेंगे। तो ये वाली इमेजिनेशंस भी इंसान के दिमाग में चलती रहती हैं। और यहाँ पर इंसान अगर स्पिरिचुअलिटी में आ जाए, थोड़ा बहुत मतलब चैरिटी में आ जाए, तो यहाँ उसकी डेस्टिनी बहुत अच्छा काम करने लगती है। और आदमी अगर फॉरेन कंट्री से जुड़ जाए तो भी हमारी डेस्टिनी पॉजिटिव काम करती है। तो दोस्तों इस तरह के ये चंद्र यहाँ पर आपको रिजल्ट्स देगा। और आ, मेरे ख्याल से अगर इसे हम कंक्लूड करें तो ये एक बहुत अच्छी प्लेसमेंट है। हालाँकि बारहवें घर का लॉर्ड है, लेकिन मंगल की राशि में मंगल ऑस्पिशियस प्लैनेट है, चंद्र सूर्य का मित्र है, तो यहाँ पर अच्छे रिजल्ट्स भी बहुत देखने को मिलते हैं। तो ऐसा डरने की बात नहीं है कि बारहवें घर का लॉर्ड हमारे भाग्य में आ गया तो भाग्य का सारा नुकसान हो जाएगा, ऐसा नहीं है। बारहवें घर से आपको फायदे भी दे सकता है। बारहवें घर से जो अच्छी चीजें निकलती हैं वो अच्छी चीजें हमारे भाग्य में आ जाएँगी तो फायदे भी देगा। तो यहाँ पर हाँ एक चीज का डर रहता है, अगर ये चंद्र जैसे शुक्र के नक्षत्र में बैठ जाए, शुक्र एग्जॉल्ट कर जाए, यानी कि ऊंच का बैठ जाए, तो ये फिर हमें चंद्र कहीं थोड़ा सा फिजिकल प्लेजर्स में, कार्नल प्लेजर्स में ले जाता है, which is not considered good. Otherwise ये चंद्र अच्छा ही है। तो दोस्तों this is all for the day. उम्मीद करता हूँ ये डिस्कशन आपके लिए यूजफुल है और आपको डिटेल में ये प्लेसमेंट समझ में आ गई है। If you are liking our videos, please try to subscribe our channel on priority, or else we'll see you tomorrow. Have a nice time. Goodbye and take care. Thank you very much.